बिस्मिल्दा रह्मान रहीम सफ़ा नंबर 118 पिछले दर्स में सफ़ा नंबर 118 पर जो सबक का नाम है अलमनुव मिनस्टर्फ यानि ऐसे भी असमा आते हैं कि जिन में तसर्रुफ में रुकावट होती है पिछले हफ्ते मैंने बताया था थोड़ा सा उसका यादा करता हूँ बहुसा लोग नए है कुछ असमा अरभी मैसे भी आते हैं कि जिन पर तन्वीन नहीं आती दो जबर, दो जेर, दो पेश ये नहीं आते मजीद जहां कसरा की जरूत पेश आती है हर्फे जड़ की तो कसरा ना करके उसके जिके पर फतह आता है इतनी बास अन्याई है जैसे हमने कहा किताबुन तो किताबुन के बापर दो पेश हमने रख दिया किताबुन सबजिक्टिव हालत में किताबन हो गया objective हालत में किताबन हो गया किताबन किताबन हमने दोनों पर देखा कि दोनों पर तन्वीन है यानि दोनों पर एक पर जम्मा का पेश है और एक पर फतहा का पेश है किताबन किताबन आगे हम चलेंगे तो positive case में जब आता है तो यहां पर किताबिन होता है 118 सफ़ा नंबर 118 सबक का नाम है अलमम्नुव मिनस्तर्फ तसरुफ करने की मुमानात है यहां पर मिशाल मैंने दी कि एक इस्म है किताबुन नाउन है हस्ब जरूरत हमें सब्जेक्टिव बनाना है तो हमने किताबुन कह दिया किताबुन यह सब्जेक्टिव हो गया हाला तेरफ में हो गया इसको हम फाइल बना सकते हैं मुपतदा बना सकते हैं अब्जेक्टिव सूरत जब होती है तो वहां पर हम किताबन कह देते हैं बापर दो जबर जब पॉसिसिव सूरत होती है इदाफत वाली होती है तो वहां पर हम किताब बिन कह लेते हैं यह तो इस तरह के अस्मा इस तरह के नाउन तो बहुत गुजरे हैं और जितना हमने अब तक पढ़ा है तकरीबन पूरी किताब में ऐसे ही अस्मा गुजरे हैं कि यहां पर हम दो दो जबर भी देते हैं, दो पेश भी देते हैं और दो जेर भी देते हैं यह एक बनी मिसाल दी है बाकी अब तक जितना हमने पढ़ा है बेशुमार असमा ऐसी मुझूद है आज का जो दर्स है वो ऐसे नाउन के बारे में, ऐसे असमा के बारे में कि यहां पर तसर्रुफ की मुमानात है यानि उन असमा पर हम तनवीन नहीं दे सकते ना दो जबर, ना दो पेश, ना ही दो जेर बलकि एक ही आएगा मजीद जहां पर कसरा देना जरूरी है, वहां कसरा के वज़ाए वहां पर फता हो जाएगा मिसार के तवर पर है जईनबू, जईनबू नहीं होगा, जईनबू रहेगा सम्जिक्ट्टिव हालत में Zainabu अबजिक्ट्ट्टिव हालत में Zainabah Zainaban नहीं होगा पौनसेसी वाली सुरत आएगी ओर फिजर वाली तो नहां पर Zainabin होना चाहिए था लेकिन वो नहीं होगा क्या हो जाहिगा? कफरा के बजयाएगा वो फतह हो जाहिगा जैनवा हो जाएगा पता चला कि हाँपर कुछ तो रकावट है जैसे हम तमाभा के साथ करते है थे मामिला वैसे यहाँपर नहीं कुछ रकावट है तो यह हो गया subjective में फाइल हाई हादते रत्मे जैनवू delivering में जैनवा और हादते जर्मे इतनी बार समझेबी जी हुआ है workshop आप कहते हैं, कि वह असमा कौझ से हैं उन इतना का नाम दिआ गया है गयर मुसरीफ गयर मुसरीफ कि यहाँ पर हम तसरुफ नहीं कर पातें ऐसी असमा जिनमे हम तसरुफ नहीं कर पातें उनका नाम दिया गया है गैर मुसरिफ तो कहते हैं फिर अप कैसे पहचानेंगे उन असमा को अपना चैप्टर यही आज का है गैर मुसरिफ की बहस है उन असमा को हम कैसे पहचानेंगे कि कहां पर हमें तन्वीन देनी है कहां पर हमें कसरा देना है तो उसी के बारे में आज बताना है कि किस किस तरह से असमा रहेंगे तो वो गैर मुसरिफ कहलाएंगे तो जो मुक्तसर वाला रहता है आदमी अगर उसको समझ ले तो उसके इलावा जितना भी है वो समझो इस काईदे से फ्री हो गया आज़ा पर जैसे कहते ने कि एक को समझ लिया दूसरा समय में आता है ना? दो तलबा ने आबस में लड़ाई की एक के बारे में हमने डिकलर कर दिया कि वो जीद गया तो दूसरे के बारे में पूछनी का ज़रूत नहीं रजाती है ऐसे ही हम गैर मुसरिफ अस्मा के बारे में बता दें कि ये ये काइदा है ये ये पहचान है अगर इस काइदे इस पहचान के तहद को इसमा आता है तो वो गैर मुसरिफ गोया कि इस काइदे के तहद नहीं आता है तो वो पिछले दर्स में मैंने कुछ लिखवा दिया था कुछ बता दिया था तो कहते हैं कि कुछ अस्मा ऐसे होते हैं कुछ उजुहात ऐसी होती है जो रिजन होता है वो कहीं पर एक ही सबब से ऐसा हो जाता है और कहीं पर दो सबब से ऐसा होता है अस्मा यानि नाउन कहीं कहीं पर कोई एक ही वजी मिलती है तो वो गैरमस्रिफ हो जाते हैं गैरमस्रिफ हो ये मतलब तन्वीर नहीं आएगी कसरा भी नहीं आएगा और कुछ अस्मा ऐसे होते हैं कि वहाँ पर एक वज़े से काम नहीं चलता है पर दो विजह चाहिए दो वजह हैं मिलेंगी दो रिजल मिलेगा तब जाका किऊ कि वह सिर्फ कहलाएंगे जी एक वजे हाले असमा यह तीन तरह के होते हैं एक वज़े जो आश्मा एक ही वज़े जुम्रे में आते हैं वो तीन तरह के होते हैं अभी बता दूंगा पूंद तो जाया गई घर तो उसमें से नमबर एक अभी लिखवाविदेता हूं वाहा सब्सक्राइब दा दूब मंदूदा हो वो चाहे तानिस के लिए हो या जमा के लिए हो मुवननस बनाने के लिए हो या वो जमा बनाते हुए उसके आफिर में अलिफ मंदूदा आ गया हो वो गैर मुश्रिफ हो जाएगा अलिफ मंदूदा समझते ना अलीफ उसके आफिर में हमजा, इसको बोते हैं अलीफ मम्दूदा जैसे हमने कहा हसनाओ, हसनाओ, हसीन, नून, अलीफ और हमजा हसनाओ, हासीन, नून, ये असली हो गया हा, सी, नून, यह असली हो गया आखिर में एक अलिफ और उसके बाद में हमजा बढ़ा दिया गया यह इसको मौनस बनाने के लिए अहसनू, जादा हसिन उसके आखिर में अलिफ और हमजा बढ़ा दिया गया तो यह हो गया अहसनू से हसनाऊ ये हैं तानिस बनाने के लिए क्या गया पता चला जैसे ओलमाओ आलिम की जमा ओलमा ये तानिस के लिए नहीं है जमा के लिए है तो ऐसा कोई इस्म जिसके आखिर में अलिफ मम्दूदा हो वो चाहे तानिस के लिए लाया गया हो या जमा के लाया गया हो वो इस्म गैर मुसरिफ होगा यहां पर एक वज़े पाई गई इस्म के आखिर में अलिफ मम्दूदा का पाया जाना यह वज़े है कि अगर अलिफ मम्दूदा पाया गया तो वो इस्म गैर मुसरिफ होगा गैर मुसरिफ होते ही बात समय में आ गई होगी कि यहां पर हमें ना तन्मिन देना है ना ही कसरा देना है अब उलमाओ को उलमाओन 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 नहीं करेंगे उलमाओ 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 करेंगे हसनाओ हसनाओ करेंगे इत्वास में आई दूसरी सूरत यह अभी बता रहा हूं कि ऐसे असमा जो किसी एक ही वजे से गैरमफूरा बनते हैं उसकी मिसाल एह ना एक सुरत हो गई ऐसे असमा कि जिनके आखिर में अलिफ मक्सूरा हो अलिफ मम्दूदा और अलिफ मक्सूरा अलिफ मम्दूदा भी पढ़ा है वह गार मुसेरिफ अलिफ मक्सूरा था है तो भी गार मुसेरिफ जैसे हमने कहा सो गरा १स unterstützen वाहरी चछुटी सी अलिफ यहो गया सुगणजिळ थे भी के बुटसी हो गया कि अधिन हमदा बहुब शिके एक चुटी सी अलिफ भादिया तो हो अलिफ मकसूरा, कस्रुन के माने होते हैं, कस्रुन के माने छोटा होना, मकसूरा छोटा किया हुआ, अलिफ मकसूरा वो अलिफ जो छोटी की गई है, मद्दुन के माने होता हैं, खीचना, बढ़ाना, उस अलिफ को अलिफ मम्दूदा करते हैं, जिसको खीच के पढ़ा जाए हमने कहा हसनाओ, उलमाओ, अगनियाओ, ठाखेजे हम, और अलिव मक्सूरा, छोटे सी अलिव, इत्तिया बास में आई, नमबर तीन में है, वोह जमा, वोह जमा, जमा हमने कहा, तो पिछले दुरूस के रोशने में समझ सकते हैं, कि जमा दो तरह के होते हैं, एक जमा सालिम, एक जमा मुकस्त, सालिम के लिए कोई मसला नहीं है, सालिम उस जमा हो गयते हैं, जिसमें वाहिद की सूरत सही सालिम रहे, और कुछ खुरूफ बढ़ा करके उनको जमा बना लिय गया है, तो जो काईदा हमको बता दिया गया है, कि आप ऐसे जमा बना लो, वहाँ कोई मसला नहीं है, लेकिन वो जमा जहां पर वाहिद की सूरत अपनी अस्री हालत में बाकी न रहे, कुछ खुरूफ बढ़ा दिये गये हूं, कुछ खुरूफ घटा दिये गये हूं, और बसावकाद कभी हुरूफ की कमी जाती नहीं होती, बलकि सिर्फ हरकात एराब बदल दे आते हैं, जैसे हमने कहा, किताब उन, कि माने एक किताब, इसकी जमा आती है, कुटूब उन, यहां से अलिफ को गायब कर दिया गया, कुटूब, कुटूब जमा है, किताब की, बाके हो गई, राजुन हमने कहा, राजुलून, राजुलून के माने एक आदमी है, जमा हमने बनाया, क्या हो गया, यहां पर हमने एक अलिफ का इजाफा कर दिया, यहां पर अब तक दो मिसाले दी गई है, शकल बदल गई है, यह जमा मकसर की मिसाले है, जमा सालिम की मिसा अब यहां जमा बनाना है, तो हम उना बढ़ा देंगे, बहुत ही इवतिदाई दर्स में इजारी बात आई हैं, है ना, हमने उना बढ़ा दिया, उना मतलब ये, वाव और लून बढ़ाएंगे, वाव से पहले वाला जो भी हर्फ आएगा, उसको हम जम्मा दे देंगे, हमने कहा, मुस्लिमून, ये जमा सालिम की मिसाल है, हमने कहा, सादिकून, जमा सालिम की मिसाल है, सालिकून, काइमून, साजिदून, राक्यून, जो भी आप बना ले, ना, तो जमा सालिम बनाने के लिए हमें तरीका बताया गया है, लेकिन जमा मुकसर के लिए हमें तरीका नही कि और शारन से कुतुबन कर लिया गया एक हरस को कम कर दिया गया जब कि Rijal Sindhu से रिजालू कर दिया गया एक हर्फ को बढ़ा दिया गया तो जमा मुकसर बना एक हर्फ की कमी से एक हर्फ की जात्ती से बसा वकात ऐसा भी होता है कि ना जात्ती होती है ना कमी होती है बलकि सिर्फ हर्फ एराग को बदन करके बनाते हैं जैसे reneר है हमने कहा आसादुन आसादुन है न यह बहुत अतना इंगलिस के काइदे में भी आप देख सकते हो हां वहां विशसी मिल जाती है है हमना इंगलिस काईदे में भी जहां से सिंगुलार और प्रिल्वर बनाते हैं कहीं एस बढ़ाते हैं है हाँ तालिव से तुलाब बना हो भी जमामकस्तर है कि मैन के बादमी एक औमी हमने मैन कर दिया जाति नहीं blindness है से बदल दिया ऐसे आ्रभी हु़ी है हमने कहा आशादून आसादुन के माने एक शेर एराब बदल दिया हमने कहा ओसोदुन तो ये बहुत सारे शेर हो गए जवामकसर की तीनों मिसालें भी सामने है वाहिद से किसी हरफ को कम कर लिया गया वाहिद में किसी हरफ को बढ़ा दिया गया तीसरी मिसाल ना कम किया गया ना बढ़ाया गया बलकि एराब को बदल दिया गया पता चला कि जमाम का सर बनाने के लिए हमारे पास कोई काईदा नहीं है अहल अरब उसको जैसा इस्तिमाल करते हैं वैसे हम भी इस्तिमाल करेंगे अहल अरब ने किताब उनको वाहिद माना है, हम भी किताब उनको वाहिद मानेंगे कोतब उनको जमा माना है, हम भी जमा मानेंगे क्यों काइदा तो है नहीं, उनकी जुबान है उन्हों जैसा इस्तेमाल किया, वैसे हम भी इस्तेमाल कर लेंगे इत्ति वास में आई अब कहते हैं वो जमा मुकस्तर जमा मुकस्तर हमको बनाने नहीं मिलता है यह रेडिमेंट मिलता है डिक्सिंद्री में वो जमा मुकस्तर जो फालीलू या फालीलो के अंदास पर हो उसके तर्ज पर हो जमा एक तो हमने मिसाल दिया भी एक मिसाल हमने ली है किताबों से कुतुबुन तो ये हो गया वौलुन के वजन पर हमने कहा रजुलुन से रिजालुन ये फियालुन के वजन पर है रिजालुन अब कहते हो जमा जो फालीलु या फालीलू के अंदास पर हो वह जमा गहर मुसरिफ एक वज़े पाई जाने की वज़े से है ना जो गहर मुसरिफ दिखता है हमको जो गहर मुसरिफ रहता है वो क्या क्या हुआ अलिफ मुम्दूदा आखिर में बढ़ा हो चाहे वो मौनस बनाने के लिए हो या जमा बनते हुए वो अलिम मौम्दूदा हो अलिम मकसूर आखिर में हो नमबर तीन वो हो जमा जो फालीलू या फालीलो के अंदास पर हो मिसाल जैसे मसाजिदू मकाबिरू यह फालीलो के अंदास पर है अब गोया मसाजिदू ये फाालिलो के अंदास पर जमा है उसी तर्थ पर है ना तो इस तरह से जो जमा फाालिलो के अंदास पर आए फाालिलो के तर्थ पर जो जमा आए वो जमा गहर मुस्तरिफ है बशरते की उसके आखिर में गोलता ना आती हो उसके आखिर में, गोलता ना आती हो, जैसे हम कहेंगे, असातिजदातुल असातिजदा, असातिजदा她ना, पालिलह, तो करते हैं, गोलता ना आती हो, फाालीलू या फाालीलू के अंदाज पर, क kupने लोग दो ऑर वाजीत, कि तर्स ने डिफ्रेंस काईए, हैए है, एक में फा आइन अलिफ लाम लाम और एक में फा आइन अलिफ लाम या लाम फा लीलू या फा लीलू जैसे मसाजिदू और मफाती हूँ मिफ्ताहुल के मानने की चावी उसकी जमाती है मफाती हूँ तो जो जमा वो जमा मुकसर जो फा लीलू या फा लीलू के अंदाज पर हो वो जमा गैर मुसरिफ है बशारति के उसके आफिर भोलता ना आती हूँ अगर गोलता है तो फिर वो गैर मुसरिफ है जैसे असाथ इजटन तराम इजटन इत्वासर में आई है एक एक वज़े पाने एक एक वज़े की आने की वज़े से जो अस्मा गैर मुसरिफ तरार पाते हैं वो तीन होगे अलिफ मंदू दाखिर में हो अलिफ मकसूरा हो या फालीलो या फालीलो के अंदाज पर जमा हो तो इसको लिखवा दो कि अल्मम्नुओ मिनस्तर्फ इसको कहेंगे गायर मुसरिफ इसको हम बोलते हैं गायर मुसरिफ ऐसे अस्मा जो एक ही वज़े से गायर मुसरिफ करार पाते हैं वह हूं यहां लिख रहा हूं ऐसे असमा जिनके आखिर में अलिफ मंदूदा बराय तानीस या जमा हो यह तानीस की मिसाल हो गई यह जमा की मिसाल हो गई तो जिनके आखिर में अलिफ मंदूदा हो चाहे तानीस के लिए जमा वो एक ही वजह से गहर मुसरिफ हो जाते हैं अब इन पर ना तनुवीन आएग की नहीं कसर आएगा यह अभी मनें बताया लिखवाया एक ही वजह से एक ही वजह के पाए जाने से जिन अस्मा को हम गयर मुस्रिफ कह देते हैं और होते भी है वजह वजह हैं ऐसे अस्मा जिनके आखिर में अलिफ मंदूदा हो चाहे वो मुनस बनाने के लिए हो या जमा के लिए हो जमा की मिसाल उलमाओ, अगनियाओ, है ना, और मुलस की मिसाल से हसनाओ, तो जिनके आखिर में अलिब मम्दूदा है, उन असमा को हम बोल देंगे, कि ये गेर मुसरिफ है, और गेर मुसरिफ करार पाया, मतलब कि उस पर तन्विर नहीं आने वाली है, कजरा नहीं आने वाला लिखते हैं कि आना आती हो जैसे मशारिक मसाजजिदू मफाटी हो इतिवा सेमियाई अ अब लिखवाता हूँ ऐसे अस्मा कि जो एक वजे नहीं बल्क्रियों के अंतर दो वज़े जाइए एक वजे वाले तो खतम होगे तीरों अब दो दो वज़े चाहिए, तब जा कि उग्एर मसिर्फ होंगे। देखे, अब जो आतब जो असमीआ आ रहे हैं, वो एक ही वज़े, एक वज़े मिलने से वो ग्यव्मसरिफ नहीं होंगे। बल्कि उनके लिए दो वज़े चाहिए। उनमें से एक है अलम और एक है सिंफत अलम रहेगा साथ और रहेगा सिफत रहेगा साथ में कुछ और रहेगा सिर्फ अलम हो जाना काफीद नहीं है ज़ा दून जैदुन किसी एक बंदे का नाम है, लेकिन वो दाल पर हम तन्विन देख रहे हैं, उसको जैदुन होना चाहिए था अगर गयर मुस्रिफ था तो, तो कहते हैं कि सिर्फ अलम होना ये काफी नहीं है, पता चला कि अब जो असमा आने वाले हैं, उस सिर्फ एक वज़े के मिलने से गयर मुस्रिफ नहीं होते हैं, अब दो दो वज़े चाहिए, अलम है अगर तो उसके साथ में छे सूरतें और हैं, इन छे में से कुई एक हाल का पहली छाहिए अलम होगा अलम होने के साथ में अभी जुल लिख्वाओं रच पूरते हैं, का अलम होने के साथ में कोई एक के मैं से कुई धूजे हो गई शे मीं मिलेंगी अलम का होना एक वज़े और बकिटीजा है, को इक बबचत होना एक और यहां पर मुक्ट सर यापती नहीं है फ़साल का हुआ यापती नहीं है उच्छे से कम हो गया है तो कहते हैं कि अलम होने के साथ साथ में नंबर एक आखिर में गोलता हो अलम हो और आखिर में गोलता हो जैसे हमने कहा फातिमा तू हम्जा तू अबईदा तू कतादा तू है ना दो शर्त पाई जाएंगी एक शर्त अलम का होना दूसरे शर्त छे में से कोई एक अभी वह ने लिखवाया है वह आपके सामने है समझे ना अलम हो अलम होने के साथ साथ में छे सर्तों में से कोई एक शर्त पाई जाए उसके बाद है अलिफ नून जायद हो दो शर्त चाहिए जब हम कहेंगे मुसलिमानी किताबानी तो हम कहेंगे नहीं वो नहीं है क्यों नहीं है अलिफ नून वहां पर जायद जरूर है किताब उन एक किताब किताब आने दो किताब अलिफ नून जायद हमने वहां कर दिया किताब उन पलस अलिफ नून जायद कर दिया किताब आने तो हो गया एक शर्त पाई जा रही है अलिफ नून जायद हो शर्त लेके अना एक सर्थ ये अलम हो और दुसरी सर्थ चाहिए उचाहिए हो दो सब्सक्राइब पाई जाएंगी तब जाकर कि वो यह उन्से पाइगा अजमी हो अजमी अरब और अजम यह तो सुने होंगे ना अरब और अजम अरब जो है वो अरब हो गए अरब जो नहीं वो अजम हो गए ऐसा कोई नाम ऐसा कोई अलम जो जिसके आखिर में गोलता हो वो गयर मुसरिफ ऐसा कोई अलम मुहममादवॉel नाम है लेकिन वह अजम नाम है वह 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 अर excit Vallahi से बास वह अ नाती है यह अर वी लबझ है कि जो अब जैसे किसी भी लफ को तूटएंगा तो को यू के नाम साट हुद ने हैं तो दूटें नको दिखंए ओंड़िया है मुहम्मादून ये नाम है लेकिन आरबी लफज है इसलिए ये मुहम्मादून आया है मुहम्मदू मुहम्मदा मुहम्मदन ये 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 मुहम्म इसके आउमाद। आफ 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 आालो के उज्वलबर है ऐसमाद आफ आमियूजाता आउम करता हूं आरव जाता हूं है फिय थो पर, अलम जो फैल के वजन पर हो, जैसे यसरीबू, मदिने का बैड़नाम यही था ना, यसरीबू, तो ये यसरीबू के वजन पर है, यसरीबू के वजन पर, तो कहते हैं कि ऐसा कोई अलम जिसके आखिर में ताह हो, ऐसा कोई अलम जिसके आखिर में अलिफनू जाहिद हो, ऐसा कोई अलम जो फैल के वजन पर हो दो दो शरत में पाई जाएंगी पहली शरत अलम का होना दूसरी शरत इन चारों में से कोई एक है ना अभी वाकी अभी दो आ गया रहा है मुरकब मस्जी हो अधर मुरकब मस्जी हो जैसे भाला बक्कू हजर मोत को इस जगे का नाम है अब मजी किसे कहते हैं हमने जो मुरक्कब पढ़ा अभी तक मुरक्कब तौसीफी पढ़ा है मुरकब इजाफी पढ़ा है उन दोने में कूछ ताल्लूक है कुछ ना उप размू है हमने जो पढ़ा है मुरकब इसाफी दूसρέ पढ़ा हमने मुरकब तोसीफी तोसीफी, एक मुरकब हो गया इसनादी इसनादी मतलब ऐसा मुरकब जिसमें एक मुसनद हो और एक मुसनद दिले हो यानि मुफ्तदा खबर मुफ्तदा खबर सब मिला करके हम यह कहलेंगे कि हमने जितना भी मुरकब पढ़ा है उस मुरकब, मुरकब जैसे हमने कहा है बासम में आगे ना कि दो कल्मे है एक तो है ने दो है दोनों कलमों का आपस में कुछ ने कुछ तालमेल हो कुछ ने कुछ आपस में रिलेशन हो इजाफी हमने कहा तो हाँ मुझाफ है और एक मुझाफिले है एक का तालू दुसरे से जोड़ा जा रहा है यह ना निस्बत है तालू जोड़ा जा रहा है नाम से नहीं है नहीं हुआ पर भी ने का तालूग आद्मी से अदमी का दालूग नेक से हैं दोनौग अबस में मरबूत हैंनि दोनों का आपस में मतलब मुब्तदा और खबर यह हम कहेंगे अके ऊपने खबर से तालूख है सब्सक्राइब का लिए यह तालूख है in किसी के बारे ऊब कुछ खबर दी जा रही है और जो खबर दी जा रही हुआ वह आपस में ताल्मिल है दोनों का तालूख है फैल पा रहा है किमें इस करने वाले का से काम से तालुक है करें आयसा नहो मुरकब मस्जी एक का इसा नहो विए लगी भणर जिए कि आज होते हैं इंटिजाज क вами ला अरो ऑgroक्कम मस्जी हैसा मुरकब जहाँ पर दो कल्में बगयर बेगार किसी रिलेशन के बेगार किसी रब्त के बेगार किसे तालुक के मिल गए हूँ और वह एक नाम बन गया हूँ यहाँ पर बाल यह बाल एक है और बक एक है हजर यह एक है और मौत एक है दोनों मिले हैं अपस में मुरकब हुए है ना तो इजाफी है ना तो सेफी है ना इसनादी है कुछ नहीं है ऐसे ही मिल गए ऐसे ही मिल गए और मिल करके उनका एक नाम हो गया इतिवा समय आई अभी इसका एक नाम हो गया बाल बक एक जगे का नाम है हजर मौत एक जगे का नाम है हैं ये दो कलमें बाल एक है और बक एक है हजर एक है मौत एक है दोनों मिल करके एक एक नाम हो गया है तो यह हो गया मरकब मस्जी मस्जी मतलब की बेगार किसी इस तालु क्यों मिल गया है हम भी मिलाते हैं हम भी मिलाते हैं अभी तलोली यहां पर भी है तलोली थ्वास आगी जाएंगे आठ किलोमेटर वहां पर भी है हम बताने के लिए मिलाते हैं सापा तलोली या इधर एक भुहर पाड़ा है एक तलोली वह है या तो इस तरह से हम मिलाते हैं तो अगर वो मस्जी हो अलम हो तो भी हो गयर मुस्रिफ हो गया दो दो वज़े हैं मिलने की वज़े से जो अस्मा गयर मुस्रिफ करार पाते हैं उन में से एक के बारे में भी मैंने बताया है एक छठा रहे गया है छठा कहते हैं मादूल मादूल वतलब जो फेर दिया गया हो, अपनी असल सूरत से उसको फेर दिया गया हो, उसको बोलते हैं मादूल फेरा हुआ, मोडा हुआ औरूस ऐसे अस्वाज जो मादूल हो वह अस्वाजी दो सबब पाई जाने के शास वालम हो जाएंगे एक बजह पाई जाने की वेसे जो आम करार पाई थे अको को से अधाया कौशी थे अलिर्म दूदा हो तानिस के लिए अलम हो अलम हो हज्मी हों अलम हो बावर्दन फेल हो अलम हो मुवर्णी के अत्रय हॉघ मादूर की दि आ Zum craving जाहिरूंट उमरूं क्या था ? तो आमरूं से हट करके यह दका और जाहिरूं कि इनकी असल है इससे हट करके वो ऑमरू हो गए, तो माधूल हो गए, फेड दिये गए, अपने अस्वजन